श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए आ गए हैं हम हिंदी काव्य साहित्य के विकास पर आधारित प्रश्नों के साथ। आपने उनहत्तर प्रश्न पढ़े हैं हिंदी गद्य साहित्य के विकास पर आधारित। साहित्यिक हिंदी, सामान्य हिंदी, दोनों विद्यार्थियों के लिए ये प्रश्न अनिवार्य हैं। दोनों प्रकार के प्रश्न दोनों प्रकार के विद्यार्थी करेंगे, साहित्यिक हिंदी के हों चाहे सामान्य हिंदी को हों। तो आइए, पहला प्रश्न, हिंदी साहित्य का प्रथम कवि किसे माना जाता है? पहली बात, फर्स्ट लिंक से आप ये PDF डाउनलोड कर लीजिए और टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, Gyansindhu Coaching Classes के नाम से है। कोचिंग सेंटर के जो नाम से है वो फेक है। कोचिंग क्लासेस के Gyansindhu coaching classes, Gyansindhu competition classes के नाम से दो हमारे टेलीग्राम चैनल हैं, उनको ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि सारी अपडेट अब वहीं पर मिलती है और क्योंकि नोटिफिकेशन बहुत कम जाते हैं, अब वीडियो की संख्या ज़्यादा हो रही है। तो हिंदी साहित्य का प्रथम कवि किसे माना जाता है? सरहपा को माना जाता है, और माना किसने है इसको? राहुल सांकृत्यायन ने माना है। ठीक है, नई कविता युग की रचना कौन सी है? नई कविता युग की रचना कौन सी है? यामा है, खुशबू के शिलालेख है, प्रलय सृजन है, या फिर पुरुरवा है? तो पुरुरवा जो है ये रामधारी सिंह दिनकर की कविता है। ठीक है, पुरुरवा उर्वशी, ठीक है, तो ये तो नहीं है। प्रलय सृजन शिवमंगल सिंह सुमन है, खुशबू के शिलालेख भवानी प्रसाद मिश्र की कविता है। ठीक है, तो अब आप बताइए यहां पर क्या सही होगा। तो आपका जो सही आंसर है नई कविता युग की रचना, तो जो भवानी प्रसाद मिश्र हैं, क्या वे नई कविता युग के हैं? बात यह है जब ना प्रश्नों का उत्तर समझ में आए, ठीक है, तो बस ये अंदाजा लगाओ किस युग का कौन सा कवि है, तो, तो भी आपको समझ में आ जाएगा। ठीक, तो अब हम बात करते हैं इसकी, तो हो जाएगा खुशबू के शिलालेख, प्रलय सजन शिवमंगल सिंह सुमन ये है। नई कविता युग के नहीं है, प्रगतिवाद के बाद के, प्रयोगवाद के, प्रगतिवाद के कह सकते हैं। तो ये रचना पूछी गई है तो खुशबू के शिलालेख है। तार सप्तक का प्रकाशन वर्ष कौन सा है? 1943 है, आप सभी जानते हैं। अगला है, भारतेंदु हरिश्चंद्र द्वारा प्रकाशित पत्रिका कौन सी है? सरस्वती है, कल्पना है, कविवचन सुधा है, ज्ञानोदय है, कौन सी पत्रिका है? तो भारतेंदु हरिश्चंद्र द्वारा प्रकाशित जो पत्रिका है वो आपकी कौन सी हो जाएगी? कविवचन सुधा। और सरस्वती तो आप जानते हैं महावीर प्रसाद द्विवेदी की है। रीतिकाल की सर्वाधिक महत्वपूर्ण प्रवृत्ति कौन सी है? रीतिकाल की सर्वाधिक महत्वपूर्ण प्रवृत्ति जो है वो राज प्रशस्ति है, श्रृंगारिकता है, रीति निरूपण है या फिर नीति है। तो रीतिकाल की ओनली श्रृंगारिकता है, राज प्रशस्ति थोड़ी बहुत थी लेकिन बहुत नहीं थी, तो श्रृंगारिकता पर हम जाएंगे। पृथ्वीराज रासो का रचना काल क्या है? पृथ्वीराज रासो चंद बरदाई द्वारा लिखी गई है। पृथ्वीराज रासो की रचना का काल आपका आदिकाल हो जाएगा और इसी आदिकाल को हम किस नाम से जानते हैं? वीर गाथा काल के भी नाम से जानते हैं। समझ गए? ज्ञानाश्रयी शाखा के प्रमुख कवि कौन हैं? तुलसीदास, सूरदास, कबीरदास, जायसी। तो ज्ञानाश्रयी के या, या संत काव्यधारा के कबीर हैं। कामायनी के प्रथम सर्ग का नाम क्या है? कामायनी के सारे सर्गों के नाम की ट्रिक हम ऑलरेडी दे चुके हैं। प्रथम सर्ग के नाम की बात कर रहे हैं तो प्रथम सर्ग का नाम है चिंता। चिंता, आशा, श्रद्धा, काम, वासना, इड़ा, लज्जा आदि नाम हैं कामायनी के। ठीक है, तो कामायनी के प्रथम सर्ग का नाम है चिंता। क्या नाम है? चिंता सर्ग है। सुमित्रानंदन पंत सुकुमार कवि हैं, काहे के हैं? प्रकृति के हैं, श्रृंगार के हैं, ज्ञान के हैं, भक्ति के हैं। तो सुमित्रानंदन पंत जो हैं ये प्रकृति के सुकुमार कवि हैं। ठीक है, राम की शक्ति पूजा, बहुत बार इसकी हम चर्चा कर चुके हैं, राम की शक्ति पूजा रचना। तो राम की शक्ति पूजा जो है जयशंकर प्रसाद की नहीं है, मैथिली शरण गुप्त की भी नहीं है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला सही आंसर हो जाएगा। विनय पत्रिका किस काल की रचना है? काल कहे या युग कह सकते हो, तो भक्ति काल की रचना है या भक्ति युग की रचना है या मध्य युग की रचना है कह सकते हैं। मध्य काल की रचना, इसको अगर भक्ति काल को हम कहें तो इसको पूर्व मध्य काल भी कहा जाता है, रीति काल को उत्तर मध्य काल कहा जाता है। ठीक है, छायावाद की विशेषता क्या है? उपदेशात्मक प्रवृत्ति, इतिवृत्तात्मकता, सौंदर्य और प्रेम, श्रृंगार वर्णन। श्रृंगार वर्णन थोड़ा बहुत हुआ लेकिन ज्यादा नहीं हुआ, काट दो। उपदेशात्मक प्रवृत्ति द्विवेदी युग की देन है, इतिवृत्तात्मकता भी द्विवेदी युग की देन है, लेकिन सौंदर्य और प्रेम जो है ये आपका कहां से है? सौंदर्य, देखो पूरी किताब का एकदम निचोड़ चल रहा है, ये समझिए निचोड़ चल रहा है, छंटे हुए प्रश्न आपके सामने हैं, बहुत बार आए हुए। सौंदर्य और प्रेम छायावाद की विशेषता है और ये सैकड़ों बार पूछा गया प्रश्न है। हरिऔध की रचना नहीं है। और आगे हम देखेंगे क्या पाठ्यपुस्तक पर आधारित सभी कवि, लेखक और उनकी रचनाएं, साथ ही साथ हम देखेंगे कवि और रचनाएं, साथ ही साथ हम पत्र पत्रिकाएं भी देखेंगे। ये सब कुछ चलता रहेगा रिवीजन क्लास में, मैराथन क्लास में। ठीक है, तो क्योंकि 16 फरवरी को आपका एग्जाम है, समय तो है ही नहीं, ये तो आप समझ रहे हैं, और करके आना है 95 प्लस, इसके लिए तो मेहनत करनी पड़ेगी भाई, ध्यान से पढ़िएगा। तो हरिऔध की रचना जो है यहाँ पर प्रिय प्रवास है, चुभते चौपदे है, चोखे चौपदे है, रसकलस है, अनघ नहीं है। अनघ जो है ये मैथिली शरण गुप्त की रचना है, तो यहाँ पर जो नहीं पूछा है तो यही पर आपका अनघ नहीं है। चौदहवां प्रश्न है, चंपू काव्य है, यशोधरा एक चंपू काव्य है, मैथिली शरण गुप्त का है, ये ध्यान रखिएगा। अष्टछाप के कवि इनमें से कौन नहीं है? बात नहीं की की जा रही है, तो अष्टछाप के कौन नहीं है? अष्टछाप के कवि जो हैं ईश्वरदास नहीं है। बाकी सूकु पक्रछी गोचन, सूकु पक्रछी गोचन, ठीक है, सूकु पक्रछी गोचन नाम से आप जो है सुकुपक्रची गोचन नाम से ये हो गया आपका। हिंदी का प्रथम महाकाव्य कौन सा है? हिंदी का प्रथम महाकाव्य जो है वो आपका पृथ्वीराज रासो है। ठीक है, रामचरितमानस मत लिखिएगा क्योंकि ये प्रथम नहीं है, बहुत बाद में रचा गया है। ठीक है, छायावाद की विशेषता इसमें पूछी जा रही है, इतिवृत्तात्मकता नहीं है। सौंदर्य और प्रेम ऊपर ही हमने बताया था, दोबारा प्रश्न रिपीट हुआ। रामधारी सिंह दिनकर की रचना इनमें से कौन है? तो पृथ्वीपुत्र आप जानते हैं वासुदेव शरण अग्रवाल की रचना है। परशुराम की प्रतीक्षा जो है वो रामधारी सिंह दिनकर की है। तीसरा सप्तक का प्रकाशन वर्ष 1943 में, पहला दूसरा आठ साल जोड़ो फिर आठ साल जोड़ो तो कितना हो गया? तैंतालीस आठ इक्यावन आठ उनसठ, तो उन्नीस सौ उनसठ हो जाएगा। यहाँ पर आपका क्या तीसरा सप्तक। कामायनी में सर्गों की संख्या बहुत बार पूछा गया, पंद्रह सर्ग हैं। अज्ञेय जी की रचना का नाम पूछा गया है, कौन सी अज्ञेय जी की जो है वो रचना है? कुरुक्षेत्र है? नहीं, रामधारी सिंह दिनकर की है। और रश्मिरथी, हुंकार, ये सब रामधारी सिंह दिनकर की रचनाएँ हैं, ये तीनों। और हरी घास पर चणबर जो है वो अज्ञेय की रचना है। बाबरा अहेरी, चिंता इत्यलम, हरी घास पर क्षणभर। रीतिमुक्त कवि इनमें से कौन है? बिहारी भूषण, केशव, घनानंद। तो रीतिमुक्त कवि जो हैं वो आपके घनानंद, बोधा, आलम, द्विजदेव इत्यादि जो हैं वो रीतिमुक्त कवि के अंतर्गत आते हैं। क्या है ये सब रीतिमुक्त कवियों के अंतर्गत हैं। हिंदी साहित्य के किस काल को पूर्व मध्यकाल कहा जाता है? तो हिंदी साहित्य के किस काल को पूर्व मध्यकाल कहा जाता है? तो हिंदी साहित्य के अभी हमने बताया था भक्ति काल को पूर्व मध्यकाल कहा जाता है। चूंकि समय का अभाव है, समय बहुत ज़्यादा हो जाएगा, इसलिए शॉर्टकट में हम आपकी कमेंट नहीं पढ़ते हैं, बस प्रश्नों के उत्तर आराम से करा रहे हैं। ठीक है, 600 प्रश्नों की श्रृंखला हमारी है ही है, साथ में आपको ये 70 प्रश्न और ये उनहत्तर प्रश्न मिल गए, पर पत्र पत्रिकाएं मिल जाएंगी, रचनाएं मिल जाएंगी, बस हो गया आपका कल्याण, कोई दिक्कत नहीं। पाठ्य पुस्तक पर आधारित इतना बहुत है, लगभग एक डेढ़ हजार क्वेश्चनों की श्रृंखला चलेगी हमारी। ठीक है, सुमित्रानंदन पंत को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था, लोकायतन पर नहीं मिला था, इस पे लोकायतन पर सोवियत भूमि नेहरू पुरस्कार, सोवियत भूमि या सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार मिला था। कला और बूढ़ा चांद पर जो है साहित्य अकादमी मिला था, ये भी ध्यान दीजिए, साहित्य अकादमी कला और बूढ़ा चांद पर मिला था। चिदम्बरा पर जो है वो ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। तो इनकी तीन रचनाएं ये हैं, याद रखिएगा, तीनों रचनाएं बार बार पूछी जाती हैं। चिदम्बरा कृति पर कौन सा पुरस्कार मिला था? तो ज्ञानपीठ मिला था। ठीक है, और फिर आगे है, कितनी नावों में कितनी बार काव्य संग्रह रचनाकार कौन है? ये अज्ञेय हैं, ठीक है, अज्ञेय हैं। गीत संकलन पारिजात किसकी कृति है? पारिजात पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी की वैसे है पारिजात, लेकिन गीत संकलन यहां पर पूछा गया है, तो 27 का आपका सही जवाब क्या होगा? जरा एक बार आप लोग कमेंट भी कर दीजिएगा। गीत संकलन अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध का पारिजात है, कल भी बताया था हमने। निम्न में से मैथिली शरण गुप्त का पहला काव्य संग्रह कौन सा है? रंग में भंग है, ठीक है, जयद्रथ वध है, इसके बाद भारत भारती आता है। तो अब यहां पर हम केवल भारत भारती को लेंगे क्योंकि ना तो रंग में भंग है, क्योंकि पहला रंग में भंग ही है, दूसरा जयद्रथ वध इनका काव्य है, लेकिन काव्य संग्रह की बात की जा रही है तो रंग में भंग होगा, लेकिन यहां पर जब ऑप्शन नहीं है तो तीसरा लगा देंगे भारत भारती। निम्न में से जयशंकर प्रसाद की काव्यकृति कौन सी है? इत्यलम, अनामिका, द्वापर, चित्राधार। तो ठीक है, द्वापर किसकी है? गुप्त की है, अनामिका निराला की है, चित्राधार प्रसाद की है और इत्यलम जो है वो आपकी अज्ञेय की है। तो आपका जान गए होंगे सही जवाब जो है वो आपका चित्राधार हो गया। अगला देखिएगा, सुमित्रानंदन पंत को साहित्य अकादमी पुरस्कार किस कृति पर मिला था? तो साहित्य अकादमी कला और बूढ़ा चांद पर मिला था, ठीक है। और छायावाद का अंत युगांत में घोषणा की थी, छायावाद के अंत की घोषणा सुमित्रानंदन पंत ने युगांत में की थी। लोकायतन पर सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार मिला था। और सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय ने कितने सप्तकों का कुल संपादन किया है भाई साहब? देखिए इसमें बड़ा दिक्कत होती है, कुछ लोग तीन और चार के चक्कर में पड़े रहते हैं, कंफ्यूज रहते हैं तीन और चार, लेकिन अधिकतर आपको आंसर तीन मिलेगा, जबकि पूरा श्योर वाला चार है। चार सप्तक है, मैंने कई बार गूगल भी किया, कई बार लोगों से पूछा भी, तो ये चार सप्तकों का कुल इन्होंने संपादन किया था। और चौथे संपादक, चौथा सप्तक के बाद इनकी जो है देहावसान हो गया था दुर्भाग्य से। हरिऔध जी का प्रिय प्रवास जो है <clears throat> संयोग श्रृंगार पर तो नहीं है, क्योंकि पवन दूतिका भेजती हैं राधा, तो ये विप्रलंब श्रृंगार, विप्रलंब किसे कहते हैं? ये वियोग श्रृंगार को कहते हैं। निम्न में से मैथिली शरण गुप्त की रचना कौन सी है? नहीं है, अच्छा नहीं है। सिद्धराज, इत्यलम, अनघ और प्रदक्षिणा। तो देखो यहां पर इत्यलम जो है ये अज्ञेय की रचना है, किसकी है? अज्ञेय की। अज्ञेय बोले तो सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। रामधारी सिंह दिनकर को उनकी काव्यकृति उर्वशी पर कौन सा पुरस्कार मिला था? उर्वशी पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था, ठीक है। अज्ञेय किस सप्तक में संग्रहित? तो अज्ञेय ने केवल तार सप्तक में अपनी रचनाएं लिखी हैं, इसके बाद के संपादन किया है, रचनाएं इनकी नहीं हैं। विनय पत्रिका के रचनाकार कौन है? विनय पत्रिका तुलसीदास की रचना है, तुलसीदास, और ये इसकी काल पूछा जाता है तो भक्ति काल की है, इसकी भाषा पूछी जाए तो ब्रजभाषा की है। कामायनी किस युग की रचना है? तो सीधी सी बात है छायावादी युग की है, क्योंकि कामायनी जो है वो जयशंकर प्रसाद की रचना है, आप समझ सकते हैं।
फिर है निम्न में से छायावादोत्तर काल के कवि कौन हैं? भारतेंदु हरिश्चंद्र, मैथिली शरण गुप्त, रामनरेश त्रिपाठी या शिवमंगल सिंह सुमन। छायावादोत्तर काल के कवि यानी छायावाद के बाद के काल के कवि जो हैं वो कौन है? भारतेंदु हैं या मैथिली शरण गुप्त हैं या रामनरेश त्रिपाठी या शिवमंगल सिंह सुमन हैं। तो छायावादोत्तर काल के कवि की बात अगर हम करते हैं तो यहाँ पर शिवमंगल सिंह सुमन हो जाएगा, प्रगतिवाद के कवि हैं। फिर अगला प्रश्न है उनतालीस नंबर, उनतालीस नंबर प्रश्न देखिएगा, हिंदी साहित्य में किस काल को श्रृंगार काल के नाम से जाना जाता है? ठीक है, श्रृंगार काल के नाम से, आदिकाल को, भक्ति काल को, रीति काल को, आधुनिक काल को। सही जवाब आपका होगा रीति काल को हम श्रृंगार काल के नाम से जानते हैं। आ, निम्न में से आ, देखिएगा, निम्न में से कौन सी रचना रामधारी सिंह दिनकर की नहीं है? तो रामधारी सिंह दिनकर की रचना हुंकार है, रश्मिरथी है, रेणुका है, लेकिन जो चित्राधार है वो रामधारी सिंह दिनकर की रचना नहीं है। फिर है हिंदी साहित्य के आदिकाल के लिए, क्या हिंदी साहित्य के आदिकाल के लिए चारण काल नाम किसने दिया था? चारण काल नाम किसने दिया था? तो चारण काल जो नाम दिया था डॉक्टर राम कुमार वर्मा ने दिया था चारण काल। ठीक है, किस कवि को ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला था? और यह प्रश्न छाया हुआ प्रश्न है। रामधारी सिंह दिनकर को मिला था उर्वशी पर, महादेवी वर्मा को यामा पर मिला था, पंत को चिदम्बरा पर मिला था, लेकिन सब जयशंकर प्रसाद ऐसे कवि हैं जिनको ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला था। तो आपका ऑप्शन जो सही होगा वो हो जाएगा जयशंकर प्रसाद। सुमित्रानंदन पंत की रचना नहीं है, नहीं पूछा गया है। पल्लव पंत की है, वीणा पंत की है, रसवंती दिनकर की है, लोकायतन भी पंत की है। सही जवाब आपका होगा रसवंती। रसवंती किसकी है? रसवंती जो है ये दिनकर की रचना है। किसकी है? दिनकर की है। निम्न में से कौन सी प्रेमाश्रयी शाखा के कौन कवि नहीं है? प्रेमाश्रयी के नहीं है, ठीक है। तो ये आपका जो है नंददास जो है वो प्रेमाश्रयी के कवि नहीं है। तो फिर कौन है? नंददास नहीं है तो आपके अज्ञेय की रचना कौन सी है? ठीक है, नंददास कृष्णाश्रयी है, ठीक है। अज्ञेय की रचना कौन सी है? आंगन के पार द्वार अज्ञेय की है, ठीक है। तो यही लगा लो, कुरुक्षेत्र दिनकर की है और अपरा झंकार, ठीक है, ये अपरा मुझे लगता अप अपरा अपरा निराला की है और झंकार जो है वो आपकी सिद्धराज झंकार और ये प्रेम पथिक झरना आंसू लहर, ये जयशंकर प्रसाद झंकार जो है ये आपका नाम क्या है बोलिए, गुप्त जी की है। निम्न में से किन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला था? ज्ञानपीठ पुरस्कार किन्हें नहीं मिला था?
तो महादेवी वर्मा को मिला था, निराला को नहीं मिला था, ठीक है, निराला को नहीं मिला था ज्ञानपीठ पुरस्कार। सैंतालीसवां प्रश्न है, छायावाद का काल निर्धारण कीजिए। तो छायावाद का काल निर्धारण भैया करना है, 1900 से 1922 तक रहा था द्विवेदी युग, और इसी 1922 के बाद यानी 1919 से 38 तक रहा था छायावाद युग, और 1943 से प्रयोगवाद इक्यावन तक रहा था। प्रगतिवाद का मुख्य आधार क्या है? तो प्रगतिवाद का मुख्य आधार आपका है समाज सुधार। कीर्तिलता के रचनाकार कौन है? कीर्तिलता है, कीर्ति पताका है, इसके रचनाकार विद्यापति हैं। हरिऔध जी की कृति कौन सी नहीं है? हरिऔध की कृति कौन सी नहीं है? ठीक है, हरिऔध की तो चोखे चौपदे, प्रिय प्रवास, वैदेही वनवास और चित्राधार में से चित्राधार जो है ये प्रसाद की है और यही इनकी नहीं है। साहित्य लहरी के रचयिता कौन हैं? तुलसीदास हैं, सूरदास हैं, कबीरदास हैं, आचार्य केशवदास हैं। साहित्य लहरी, सूर सारावली ये सूरदास की रचनाएँ हैं। ठीक है, फिर देखिएगा इनमें से किस समय सीमा को हम द्विवेदी युग के नाम से जानते हैं? तो हमने अभी आपको बताया था कि 1900 से 1922 का जो समय रहा ये आपका द्विवेदी युग रहा, और 1938 से उन्नीस सौ, सॉरी, 1919 से 1938 तक आपका छायावाद रहा, 1938 से 43 तक प्रयोगवाद रहा, 1943 से आ, हाँ अड़तीस से तैंतालीस तक आपका रहा प्रगतिवाद, सॉरी यहाँ पर प्रगतिवाद होगा, और 1943 से जो है इक्यावन तक जो है आपका प्रयोगवाद रहा, और फिर आपका नई कविता, फिर अकविता, फिर साठोत्तरी कविता का युग आता है 1960 के बाद। सूफी काव्यधारा के कवि कौन हैं? रास रसखान है, रहीम है, जायसी हैं, या फिर तो आप जानते हैं जायसी हैं, जिन्होंने पद्मावत नाम का एक महाकाव्य लिखा था। पद्मावत है, अखरावट है और आखिरी कलाम है। अगर आपसे पूछें इस्लाम दर्शन किसमें है तो आखिरी कलाम में है। एक एक अक्षर को लेकर, सॉरी कयामत का वर्णन, कयामत का वर्णन किसमें है तो ये आखिरी कलाम में है। और एक एक अक्षर को लेकर के जो आपको उपदेश दिए गए हैं वो अखरावट में है, और पद्मावत में रानी पद्मावती का जो है कहानी का वर्णन है। फिर देखिएगा एक अगला प्रश्न ये है कि निम्न में से राम भक्ति शाखा के कवि कौन से नहीं हैं? नाभादास, तुलसीदास, अग्रदास, चतुर्भुजदास। कौन से राम भक्ति शाखा के नहीं हैं? तो नाभादास जिन्होंने अष्टयाम लिखा, नाभादास जिन्होंने अष्टयाम लिखा था, तो ये जो है अष्टयाम लिखने वाले नाभादास हैं। और इसमें जो है अष्टयाम राम की जो है इसमें कहानी है, ठीक है, अष्टयाम जो है राम की कहानी है, नाभादास की है, और तुलसीदास भी रामचरितमानस लिखें तो राम काव्यधारा के हैं। अग्रदास जो हैं ये भी आपके जो हैं राम काव्यधारा से संबंधित हैं। चतुर्भुज दास जो हैं ये आपके कृष्ण काव्यधारा से संबंधित हैं, इसलिए आपके अष्टछाप के जो राम भक्ति शाखा के नहीं हैं वही चतुर्भुज दास हैं जो यही अष्टछाप के भी हैं। मैथिली शरण गुप्त किस युग के कवि हैं? युग पूछा गया है। भारतेंदु युग के नहीं है, छायावाद युग के नहीं है, द्विवेदी युग के नहीं है, शुक्ल युग के नहीं है, तो किस युग के कवि हैं? तो मैथिली शरण गुप्त एक द्विवेदी युग के कवि हैं। और मैथिली शरण गुप्त के गुरु का नाम कभी-कभी पूछता है तो ये महावीर प्रसाद द्विवेदी हैं। इन्होंने कहा था कि करते तुलसीदास भी कैसे मानसनाद, महावीर का यदि उन्हें मिलता नहीं प्रसाद। तो इसलिए महावीर प्रसाद द्विवेदी को केंद्र में रख करके पंक्ति कही थी। हिंदी साहित्य के किस काल को स्वर्णयुग कहा जाता है? स्वर्णयुग यानी golden time of golden era, golden era Hindi साहित्य के golden era of Hindi literature, ये होता है भक्ति काल। भक्ति काल को हम पूर्व मध्यकाल के भी नाम से जानते हैं, ठीक है, समझ गए। जयशंकर प्रसाद की रचना निम्न में से कौन सी है? कामायनी है। कामायनी के बारे में थोड़ा सा समझिए। कामायनी जो है ये पंद्रह सर्गों वाली है और इसमें मनु तथा श्रद्धा दो नायक नायिका हैं, मनु नायक हैं और श्रद्धा नायिका हैं। पंद्रह सर्ग हैं। पहला सर्ग चिंता है, ठीक है, दूसरा सर्ग आशा है, चिंता आशा श्रद्धा काम वासना लज्जा। इसके बाद जो है रहस्य और आनंद अंतिम सर्ग है। रहस्य चौदहवां और पंद्रहवां आनंद सर्ग है। ये अंतिम सर्ग का भी नाम पूछता है तो आनंद है। अट्ठावनवां प्रश्न देखिएगा, ठीक है, प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना प्रोग्रेसिव राइटर्स एसोसिएशन 1936 ईस्वी में हुई थी और इसके अध्यक्ष पद पर जो बैठे थे वो थे आपके प्रेमचंद और इसका अधिवेशन हुआ था लखनऊ में, ठीक है, 1936 में ही स्थापना, 1936 में ही लखनऊ में अधिवेशन और प्रथम अध्यक्ष जो बने थे वो मुंशी प्रेमचंद थे। पंत समाजवाद की ओर उन्मुख हुए थे। पंत यानी कि सुमित्रानंदन पंत समाजवाद की ओर उन्मुख हुए थे, ग्राम्या में, स्वर्णधूली, चिदम्बरा या फिर ग्रंथि में। तो इसका सही जवाब होगा स्वर्णधूली, नहीं नहीं, इसमें ग्राम्या होगा। समाजवाद में की ओर उन्मुख हुए थे ग्राम्या में। दिनकर को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था, ठीक है, 1972 में दिनकर को यानी रामधारी सिंह दिनकर को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था 1972 में। तो परशुराम की प्रतीक्षा, इसके रचनाकार कौन है? महादेवी वर्मा, जयशंकर प्रसाद, रामधारी सिंह दिनकर या फिर मैथिली शरण गुप्त हैं। परशुराम की प्रतीक्षा, परशुराम की प्रतीक्षा के रचनाकार रामधारी सिंह दिनकर हैं। हमने कई बार इसकी पंक्तियां भी आपको सुनाई हैं।
महादेवी वर्मा, इनकी महानतम रचनाएं हैं, कौन कौन सी हैं? यामा है, दीपशिखा है, ये दो रचनाएं महादेवी वर्मा की हैं। भस्मांकुर नागार्जुन की रचना है, किसकी है? नागार्जुन की है। सुनहले सवाल अज्ञेय की है। रसवंती रामधारी सिंह दिनकर की रचना है। दिनकर को ज्ञानपीठ पुरस्कार किस पर मिला था? उर्वशी पर मिला था। रश्मिरथी इनका एक खंडकाव्य है, कुरुक्षेत्र महाभारत की कथा पर आधारित है। फिर अगला प्रश्न आपका है तार, देखो तार सप्तक का वीडियो हमने सेपरेट बना भी दिया है, तो उसको भी देख लेना ट्रिक से, क्योंकि दूसरे सप्तक तीसरे सप्तक के कवि पूछ लिए जाते हैं। तो दूसरा सप्तक का प्रकाशन वर्ष हमने कहा था 43 में आप जो है 8 जोड़िएगा तो 1951 हो जाएगा। ठीक है, 1951 है इसका सही जवाब दूसरा सप्तक का। कितनी नावों में कितनी बार काव्यकृति किसकी है? तो सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय की है। भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार किसको नहीं मिला था? भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे नहीं मिला है? तो भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है वो सुमित्रानंद पंत को मिला है, मैं दिनकर को मिला है, महादेवी मैथिली शरण गुप्त को नहीं मिला है। तो आपका सही जवाब सेकंड मैथिली शरण गुप्त। फिर अगला प्रश्न आपका है कि प्रयोगवादी कवि कौन है? प्रयोगवादी कवि इसमें से कौन है? तो सीधी सी बात है, अज्ञेय प्रयोगवादी कवि हैं। तार सप्तक के संपादक कौन है? वो भी आपके अज्ञेय ही हैं। अज्ञेय से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन बनेंगे। कामायनी महाकाव्य के रचयिता 72 बार आप सुन चुके हैं, जयशंकर प्रसाद हैं। अब सत्तरवां प्रश्न है, हरिऔध का जन्म कहाँ हुआ था? तो हरिऔध का जन्म जो है वो निजामाबाद में हुआ था, निजामाबाद में हुआ था। साकेत महाकाव्य के रचयिता कौन है? मैथिली शरण गुप्त हैं। अब इसको कायदे से सुनिए, साकेत के रचयिता मैथिली शरण गुप्त हैं, 12 सर्ग हैं और नायक इसके कौन है? इसके नायक लक्ष्मण है, पूछा गया प्रश्न है। नायिका इसकी बात करें हम नायिका की तो उर्मिला नायिका हैं। राम काव्य पर आधारित कह सकते हैं। पपीहों की वह पीन पुकार, झींगुरों की झीनी झनकार पंक्ति जो है वो किसकी है? भारतेंदु की है, जयशंकर प्रसाद की है, सुमित्रानंदन पंत की है या महादेवी वर्मा की है? किसकी है पपीहों की वह पीन पुकार, झींगुरों की झीनी झनकार? सुमित्रानंदन पंत की रचना है, आप सदैव याद रखिएगा। अब हम आपको आगे की श्रृंखला में पढ़ाने वाले हैं क्या तमाम रचनाएं, तमाम रचनाएं पढ़ाएंगे या फिर पत्र पत्रिकाएं भी पढ़ाएंगे और आगे हम लाने वाले हैं पाठ्य पुस्तक पर आधारित लेखकों को, जहां से प्रश्न बनते हैं निचोड़ लेके आएंगे, तमाम प्रश्न लाएंगे, क्योंकि आपको 95 प्लस का टारगेट आपने बना ही लिया है तो आपको 95 लाने से कोई नहीं रोक पाएगा, क्योंकि आप हमारे साथ बने हुए हैं।